आज हम गे थे, मम्मा के याँ देखो, दोनों ने हैंकी लटकाया हुए, ये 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 दन को चुछ, ये इसका हैंगी, ये मेरे टोप, ये मेरे टोप, ये मिल बाइसे, और पड़सो, जबसे वो न्यूद सुनी है न सच में, बोहुत इतने डर हुए ना देखो, ये भी, मैं भ ये लड़की को टान के मारा गया, वैसी इन लड़कों का एक एक पार्ट काट करके पहले एक एक पार्ट काटो, और उसी Rs. Кटाटे और उसकी वीडियो बना करके सोसल मेडिया पर डालो ताकि जो दूसरे लोग हैं उन लोगों को सबत मिले करने सकते ना लेकिन हम इसकी जाज़त नहीं है यार अगर गौर्णमेंट नहीं कर सकती कुछ भी तो आम आदमी के पास शोड़ दो उन लोगों को आम आदमी अपने अ कर दी क्योंकि एक साथ अकेले रहती थी वह मतलब यह नहीं कि बच्चों के लिए नहीं हम लोग बच्चे बुजूर आज कलना सब बूर को इतना खत्रा हो गया है और इतना डर बैठ गया है न मन में मैं सच बता हूं तो पैता है मेरे मन से क्या निकला था परसो कितना कि भागवान ने मुझे यह दी है बहुत अच्छा है उनका धन्यवाद है लेकिन ऐसे मोहल में क्यों दी उससे अच्छा तो हम पहले थे पहले हमें डर नहीं था तन्नु बड़ी थी हम लोग फिर भी तन्नु को लेकिन यार आजकल छोटा बड़ा किसी की भी सेफटी नहीं है किसी की भी नहीं है इतना डर रहता है ना हर चीज में अब किसी को देने में भी डर लगता है कोई मांगता भी ना तो नहीं नहीं दे कई लेकर बाग जाओ इंडिया इंटिया की सप इतना डर यार अपने घर में हम लोग दर के रहा रहें आपने पैसे अपने से एक मताली निकालनी होती है को यह एक ऐसी जगा बता दो कि कि क्या कोई एक ऐसी जगा बता दो कि जहां हम अपनी बच्ची को ले जाएं और हम वहाँ पे जाके बहुत आते हैं यार डेली भरा रहता है बोल ऐसे को ना इतना मारना चाहिए न साड़े तीन महीने की बच्ची के साथ में नियूज पर पढ़ते हैं में रोंग्टे खड़े हो जाते हैं मैं इस शेयर करना भी नहीं चाहती थी लेकिन जब हद हो जाती ना अती हो जाती है तो मैं चुक मन करता है कि आप लोग अपने या शेयर करो साड़े तीन महीने की बच्ची नो महीने की बच्ची इवन एक केस ऐसा है जो मैं कभी याद भी करते हुआ में रोंग्टे खड़े होते हैं होस्पिटल में एक दिन की बच्ची के साथ में क्या कितनी हैवानियत है या लेकिन तड़पा के तब उनको पता लगए जिसको मारा है वो कैसे तड़पी होगी उसके घरवाले क्या सारी जिंदगी तड़पेंगे बेचारे इस के एक्वाले के बीत रही है मतलब हम लोग सोच के हमारे रुण थे वह तोच कि हम लोग डर रहे हैं और जनके अपर बीता है और जिस लड़की के साथ में हुआ है क्या कैसी जिन्दगी हम लोग जी रहे हैं क्या पैसा किस एच का पैसा कैसी साइन्स कैसे गोर्रन्टा क्या आभी कुछ हो जाए ना सरकार में लेकिन यहां पर एक भी इसा नहीं खड़ा कैंडल मार्च निकाल देंगे हम लोगों के कहने से मैं मानती हूँ कि जब तब तक पूरी सब लोग नहीं खड़े होंगे तब तक कुछ नहीं होगा और सबसे बड़ी बात जब तक गॉइंट कोई एक्शन नहीं लेगी तब कुछ नहीं होगा वॉट के लिए ना एक्शन लेगी गॉब्मन्ट तो डर रही है वाइं परसो एक लड़की संसद मार शं और यह जब वोट मांगने आते हैं लोग तब तो इनकी गाड़ी पर गाड़ी पर गाड़ी हर चीज निकलती है जंडे लेले के हमें वोट देना है हम जिताइए हम यह करेंगे वह करेंगे कहां गए तुम लोग सारे कहां हो कैसे हम लोग अपनी बच्चियों के साथ में सेफ रहें एक चीज बता दो कि गौवर्मेंट जो है ना यह बता दो कि हम अपनी बच्चियों के वहां चले जाए हम लोग वहां पे सेफ रहेंगे सच में वीडियो बनाने का में बिल्कुल भी मनीता कि मैं इस टॉपिक को नहीं छेड़ूंगी नहीं छेड़ूंगी लेकिन हर चले जाए मैं किसी से मिल रही हुना किसी से भी अब जैसे में घर से मम्मी के घर जो चार पांच जेनले अपने पेट में दुबारे रख लूँ एक लिस्ट सेफ तो रहीगी महाँ पर तन्नु आयाए का कॉलीज जाती है इतना डर रहते हैं इतना डर रहते हैं कब आईगी कब आईगी दिन में 10 बार फोन करती हूं बोलते हैं मुझे मत फोन क्या करो कॉलीज में मैं क्लास और यह भी पता है उस दिन इतने गुस्से में थे जिन यूज आई थी अगर मुझे गौर्णमन पर्मिशन देना तो मैं उनको खुद अपने आथ से मारूं और भले ही गौर्णमन मुझे फांसी पर चड़ा दे मैं इसके लिए मंजूर है मुझे मैं खुद फांसी पर किसे लिएं कोन सुनेगा हमारी यहां पर द दड़ो-चार लोग सुने недilement कर śुद बनने वाले कोला करने कानून बनाने में ओनना हो न यह बढ़ाने किसी चीज़ का यूई सब कुछ मतलब बैसे बजट फाइनल होता है तुरंथ की तुरंथ हंजी इस पर यह बढ़ गया वह लेकिन रेप के टाइम पर कहां चले जाते हैं कहां कहां हो तुम लोग तुमार क्या बोलें वह यह ना बोल के भी अपना मुह गंदा क बोल बोल के रह सकते क्योंकि एक जने के अवार टाने से कभी भी कुछ नहीं होगा मैंने एक यूट्यूब पर वीडियो देखे थी जहां पर एक विदेशी और ने नीचे कमेंट किया था जब तक यहां की लेडी जी अपना हाथ नहीं खड़ा करेंगी अपने लिए नहीं मांग करेंगी कुछ नहीं पूरे कुछ दिनों तक वन वीक तक भी अगर सभी लेड़ी जो ने ओफिस जाना छोड़ दिया बच्चियों ने स्कूल जाना छोड़ दिया उनके हस्बेंट सब लोग ओफिस वगरा दुकान वगरा सब टोटल बंद हो जाएं सायद कुछ हो लेकिन 2-4-5 दिन शथी वही पढ़ने बिल्कुल बंद कर रखा कि न्यूजबर पड़ते हिना सुबह सुबह बस रेप की न्यूज रेप इतना डर इतना डर इतना डर जितनी खुशी गौरी के होने पर हुई ती ना उससे डबल ट्रिपल पितना विलागा लोग अतला डर सबसे पहले स्कूल के जितने भी स्टूडेंट है उनको सब को स्कूल में भेजना है बंद कर दो लोग आपस में स्कूडेंट के माभव क्या सोचते हैं कि हमारे बच्चे की पढ़ाई रुख जाएगा वो रुख जाएगा अरे यह सोचों के फूचर सेफ हो जाएगा वो स्कूल को बंद करवा उस स्कूल में जितने जिसने सब को भार निकालो और स्कूल प्रशाशन हाथ कदम ने उठाता कुछ भी वो कहता है यह नहीं है वह नहीं है वह नहीं लगाने लग जाते हैं वह उनको जबी दिखेगा कि हमारे स्कूल के बच्चे नहीं आ रहे हैं कि टीश्रों के इस तंखा ने कल नहीं बंद हो रहेगा कोई बात नहीं हैं लेकिन कोई नहीं है हम लोगों के बोलने से कुछ भी नहीं होने वाला बस हम लोग मन की बढ़ास निकालते हैं और कुछ नहीं होता है कल भी हम लोग परसों पूरी रात पैठें ऐसी टॉपिक पर बात होती रही थी क्या करना है क्या करना है क्या होगा क्या नहीं होगा कहा नहीं हम से सेफ हों लोग यह सूस से रहते हैं कि नट विद्धि के